CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
कुछ
दस साल में तो हमारे समझ से कोई नौकरी नहीं लगी है।
अभी दस साल में बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है बिक्री उक्री भी नहीं है।
हम्म हम्म
ऊपर से दिन भर मेहनत कर रहे हैं पूरा मेहनत बेकार जा रहा है।
हम्म
जिस तरह से महंगाई बढ़ी है उस तरह से मज़दूरी नहीं बढ़ी है।
नहीं बढ़ी महंगाई की वजह से।
अब मन तो बदल गया।
हम्म
अब महंगाई कर दिए दिन भर खट रहे हैं तो भी नहीं समझ में दे रहा है।
हम्म हम्म
अरे मज़दूरों के लिए का जब आदमी के पास रोज़गार रहेगा तभी मज़दूरी मिलेगी।
हम्म हम्म।
और जब रोज़गार ही नहीं पाएँगे तो कहाँ घर बनवाएँगे।
नहीं मतलब सरकारी नौकरियां तो बहुत कम वैकेंसी खुली है इस बार।
है बहुत कम लेकिन जो मेहनत करता है वो मिल रहा है।
आवारा पशु से मेरा मतलब गैया सांड जो अब छूटी हुई हैं।
गैया साँड़ छूट रहे परेशानी तो है ही है।
है।
गाय से लील गाय से सबसे तो परेशानी है।
हम्म हम्म तो आप मेहनत कर रहे हैं क्या?
अब हमारे समय में किए थे सर कोई भी वही नहीं है।
हाँ।
एक जगह एक जगह निकले भी तो पाँच हज़ार छः लाख पाँच लाख छः लाख रुपए दो उतना आम आदमी के पास कहाँ है।
नहीं। हम्म
किसान अगर अपनी फसल की रखवाली खुद नहीं करेगा अभी देखिए आप जाओगे बाहर निकलोगे सब झटका लगवाए हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अगर वो नहीं लगवाएँगे तो उनकी फसल नहीं बचेगी।
नुकसान बहुत हो रहा है और वो पाँच सौ
नुकसान बहुत हो रहा था। अगर सुरक्षा नहीं सुरक्षा नहीं करोगे सर तो कुछ नहीं मिलेगा।
CCA में आपका स्वागत है। फूलपुर लोकसभा के अब हम तेंदुई गांव में हैं। तेंदुई गांव में यहाँ जहाँ पर हम बैठे हैं यहाँ मुख्य रूप समा, मुख्य रूप से यहाँ कुर्मी समाज या पटेल समाज के लोग हैं और समाज के भी लोग हैं, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पटेल समाज के ही लोग हैं। यहाँ पर भाजपा ने कैंडिडेट भी इस बार कुर्मी समाज या पटेल समाज से ही दिया है, प्रवीण पटेल जी जो यहाँ फूलपुर से विधायक भी हैं फ़िलहाल, अमरनाथ सिंह maurya जी जो सपा से यहाँ पर खड़े हैं और जगन्नाथ पाल जी बसपा से। आइए ज़रा समझने की कोशिश करते हैं क्या है गांव में माहौल, क्या आ, वोटिंग किस आधार पर होने वाली है, क्या मुद्दे हैं लोगों के। आ, जी नमस्कार बाबू जी, क्या नाम हो आपका?
हाँ मगन सिंह।
मगन सिंह जी, क्या करते हैं आप?
हम तो घर पर रहते हैं, विकलांग हैं।
हम्म विकलांग हैं, क्या हुआ?
विकलांग हैं, घर पर रहते हैं। हाँ।
पैर में दिक्कत है?
पैर कट गया था। हाँ, पैर कट गया था।
अरे कैसे?
एक्सीडेंट था।
अरे तो ये विकलांग पेंशन मिल रही है आपको?
हाँ हाँ मिल
पेंशन मिल रही है, ठीक है। वैसे क्या घर में लोग, क्या खेती है अपनी, क्या है?
हाँ खेती है खेती।
खेती है, बच्चे वगैरह देखते हैं?
हाँ।
ये बताइए किसानों के लिए, आप लोग के लिए कैसे रहे हैं दस साल किसान आपके यहाँ पर?
किसान तो सब जैसे बीज बहुत महंगा मिलता है, वहाँ हिसाब से किसानी भी तमाम प्रकार के रोग हैं, वो है, उससे बहुत किसान परेशान हो जाते हैं।
हम्म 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 हम्म।
बारिश भी नहीं होती।
और ये आवारा पशु से भी परेशानियां हैं?
हाँ इससे तो परेशानी है ही है।
बहुत परेशानी।
हाँ हाँ।
तो ये किसान सम्मान निधि मिल रही है, लेकिन उससे भरपाई हो पाता है जो?
हाँ हाँ लोग नहीं, कभी नहीं होगा, उससे भरपाई कभी नहीं होगा।
हम्म। अच्छा, इधर भी यूरिया का कट्टा कम कर दिया गया पचास से पैंतालीस पैंतालीस किलो रेट उसी पर।
पैंतालीस किलो।
बाकी क्या गांव में क्या माहौल है? कुछ यहाँ पर दस सालों में सरकारी नौकरियाँ लग रही हैं या कुछ?
दस साल में तो हमारे समझ से कोई नौकरी नहीं लगी है।
बहुत दिक्कत हो रही है। हम्म। तो ये बताइए फिर क्या इस बार चुनाव में क्या माहौल है, क्या रुझान आपका लग रहा है?
रुझान तो यही है भाई इस समय तो सपा और भाजपा टक्कर का है।
हम्म। टक्कर के हैं। आप क्या सोच रहे हैं वैसे
वैसे सोच रहे हैं प्रवीण निकलेंगे।
प्रवीण को? ये समझाइए मुझे थोड़ा सा, क्योंकि आप कई चीज़ों पर तो नाराज़ लग रहे हैं सरकार से, तो प्रवीण पर क्या मतलब, क्योंकि हमारे स, अपने समाज से है इसलिए या क्या कारण है?
समाज भी है वैसे बढ़िया है सीधा स्वभाव के हैं।
हम्म। अच्छा।
हाँ कैंडिडेट जो हैं बढ़िया हैं।
हम्म। मतलब पार्टी से ज़्यादा कैंडिडेट देख रहे हैं आप।
हाँ।
आपका क्या नाम हुआ जी?
रोशन।
रोशन, क्या करते हो?
यही आइसक्रीम का धंधा करते हैं।
हम्म, आइसक्रीम का धंधा करते हैं। क्या अपनी रेडी है आइसक्रीम की?
नहीं, कंपनी तरफ़ से।
कंपनी की तरफ से, अच्छा, उसमें काम कर रहे हैं। तो ये बताइए फिर क्या अभी कैसे रहे हैं दस साल आपके लिए रोशन?
अभी दस साल में बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है, बिक्री उक्री भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
ऊपर से दिन भर मेहनत कर रहे हैं, पूरा मेहनत बेकार जा रहा है।
हम्म।
पता लगा संझा की मिला दो चार सौ घर में कुछ लाने के लिए दो चार सौ मिला तो क्या उसमें क्या लाएँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
सौ दो सौ तो वैसे भी चला जाता है, मान लो खर्चा में अपने जेब में तो सौ ही पचास भी नहीं बचता है।
हम्म। हम्म।
तो मेहनत आदमी करता है दिन भर तो क्या खाने पीने के लिए इतनी महंगाई कर दी है कि दस बीस पचास खा नहीं सकते सही से।
तो ये बताओ फिर इतनी दिक्कत हुई है, मतलब मजदूरी तो उस तरह से बढ़ी है जिस तरह से महंगाई बढ़ी है?
जिस तरह से महंगाई बढ़ी है उस तरह से मजदूरी नहीं बढ़ी है।
नहीं बढ़ी। गल्ला मिला आपको? पाँच किलो मिल रहा है?
हाँ, गल्ला पाँच किलो मिल रहा है महीना में।
हम्म, उसके अलावा कोई ख़ास फ़ायदा नहीं मिल रहा।
उसको पाँच किलो महीना भर चलेगा।
कितने लोग हैं घर पे?
घर पे हैं सात आठ लोग।
हम्म, तो उससे तो पूरा नहीं बनता है फिर, एक गल्ला तो कितनी देर चलेगा पाँच किलो का। हम्म। तो रोशन क्या सोच रहे हो चुनाव में?
अब चुनाव में सोच रहे हैं यही अखिलेश को जिताएँ।
हम्म। अखिलेश को जिताइएगा। अच्छा, तो आपके समाज से और लोग भी यही सोच रहे हैं इस बार अखिलेश को?
सभी लोग यही सोच रहे हैं, जितने कंपनी वाले हैं, जितने मजदूर हैं काम करने वाले, सभी यही लोग सोच रहे हैं।
हम्म। हम्म। उन्नीस में कहाँ गए थे?
दो हज़ार उन्नीस में दो हज़ार उन्नीस में तो ठीक था, इतना ना महंगाई था ना इतना कोई दिक्कत, शासन प्रशासन नहीं था।
हम्म। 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 नहीं, वोट कहाँ किए थे?
वोट वोट हम मोदी जी के दिए थे।
हम्म। हम्म, लेकिन अब मन बदल गया महंगाई की वजह से।
अब मन तो बदल गया, अब महंगाई कर दिए, दिन भर खट रहे हैं तो भी नहीं समझ में दे रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
अभी दिन भर चल रहे हैं यहाँ से वहाँ, यहाँ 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 पानी यहाँ से लेके यहाँ तक आ रहा है।
हम्म। तो ये बताइए कि इधर यहाँ पर जैसे आ, आपके जो उम्मीदवार है भाजपा से, वो आप ही के ही विधायक हैं यहाँ से, उनका काम कैसा रहा है? आते हैं लोगों के बीच में या नहीं?
नहीं आते नहीं हैं।
नहीं आते हैं। हम्म। चलिए और लोगों से बात करते हैं। जी बाबूजी, क्या नाम हुआ अपना?
राम बाबू नाम।
राम बाबू जी, क्या करते हैं आप?
हम राजगिरी करते हैं।
राजगिरी करते हैं। तो आप यहाँ मजदूरी कर रहे हैं दस साल से, कैसा रहा है मजदूरों के लिए?
अरे मज़दूरों के लिए का जब आदमी के पास रोज़गार रहेगा तभी मज़दूरी मिलेगी।
हम्म हम्म
और जब रोज़गार ही नहीं पाएँगे तो कहाँ घर बनवाएँगे?
हम्म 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 बहुत दिक्कत है। आवास योजना से कुछ मिला?
इसलिए दिक्कत कुछ नहीं मिलता।
हम्म तो घर का कुछ नहीं मिला आवास योजना से।
कुछ नहीं मिलता न राशन भी नहीं मिलता।
हम्म पाँच किलो वो भी नहीं मिल रहा गलियाँ, तो बहुत दिक्कत हो गई फिर तो।
नहीं वो भी नहीं मिल रहा है। बहुत दिक्कत है।
हम्म क्या सोच रहे हैं चुनाव में, क्या सोच रहे हैं फिर?
अब चुनाव चाहे मिले चाहे न मिले देव तो पड़ोसिन के।
हाँ जी,
देव तो पड़ोसिन के परवीन के।
प्रवीण के। ऐसा क्यों? क्योंकि आपके यहाँ से हैं?
अब है हमारे खियाँ से खड़ा हैं गाँव देश का आदमी हैं तो अपने गाँव के तो देहे पड़े।
अच्छा, वही है, इसलिए दे रहे हैं। मतलब कैंडिडेट देख रहे हो, पार्टी नहीं देख रहे।
पार्टी तो बहुत दिना देखा कल्याण सिंह के ज़माने से देखत आवत रहे।
हम्म हम्म अब मज़ा नहीं रहा उस पार्टी में, भाजपा में।
कभू कुछ ना है एकरे पार्टी में कुछ मिलबे नहीं है।
मिल गई ना। हम्म लेकिन प्रवीण पर जाओगे, भाजपा पर जाओगे प्रवीण की वजह से, वही दिक्कत।
हाँ।
अच्छा, तो इस बार पार्टी नहीं बदलेंगे, लेकिन अगर इतना परेशान रहे हैं आप पाँच दस साल।
भले परेशानी रहे पार्टी का करे बदलब और ज़्यादा थोड़ी जिए के बाटे अब दस बीस साल और जिए के बाटे तो का पार्टी बदली।
बदले कौन मतलब?
ये भी ठीक।
अब कौन मतलब अब दे सरकार चाहे न दे कैसो मैसो बीते तो है कमाई धमाई के।
बच्चे भी तो हैं आगे, उनका भी तो भविष्य सोचना।
बच्चन होतन तो का करे कोटा बदे कहबे करीत अपने कमा अपने खा।
हम्म चलिए साहब, आपका क्या नाम हुआ?
राम सजीवन सिंह मेरा नाम है।
हाँ जी,
राम सजीवन सिंह।
राम सजीवन जी, क्या करते हैं आप?
किसानी करते हैं।
कैसे रहे आप किसानों के लिए दस साल, ये बताए।
अरे बहुत स्वतंत्र हैं, बहुत स्वतंत्र से हैं।
हम्म
पहले से बहुत स्वतंत्र से। पहले चोरी चमारी ज़्यादा खेती वेती करते थे, लेकिन अब खाए के लिए आज़ाद है।
हम्म हम्म अच्छा, मतलब कानून व्यवस्था आप कह रहे हो सुधर गई।
हाँ अब जितना हाँ और जो ना अब हिसाब से है, जो पढ़ता है नौकरी क्यों नहीं मिल रही, मिलती है, जो पढ़ेगा वही मिलती है।
हम्म नहीं, मतलब सरकारी नौकरियां तो बहुत कम वैकेंसी खुली है इस बार।
सरकारी भी बात है है बहुत कम, लेकिन जो मेहनत करता है वो मिल रहा है। लड़कियाँ क्यों ज़्यादा पा रही हैं नौकरी? लड़कियाँ गर्दगारी कर रहे हैं, पढ़ नहीं रहे हैं। ये उपेक्षा से लड़कियाँ ज़्यादा नौकरी पा रही हैं।
नहीं, लेकिन आप ये देखिए ना, जैसे अब वो आप एग्ज़ाम होता है कांस्टेबलरी का, उसका पेपर लीक हो जाता है, कई हज़ार बच्चों के तो सपने वहाँ टूटते ही हैं ना फिर।
ये है कि चाहे सरकार दे मारा नौकरी मारा, ये ऐसा करता हो कि लीक करके कंसिल करती है, इसलिए नौकरी नहीं मिल रही है।
हम्म।
और भाई पहले अपेक्षा सब ठीक है, अब गुंडा के साथ घूम रहे हैं सब लड़कियाँ बच्चा। अब कितना फैशन है, पहले इतना फैशन थोड़ी रहता रहे।
हम्म। ये बताइए, लेकिन आप कह रहे हैं कि कानून व्यवस्था सुधारी है, लेकिन ये जो अभी देखिए आप पीछे इतना बड़ा जिन पर यौन शोषण का उन पर आरोप लगा हुआ है, उन्हीं को ही उनके बेटे को फिर वहाँ से टिकट दे दिया कैसरगंज से बृजभूषण जी पर, थोड़ा इससे वो ख़राब संदेश नहीं जाता है।
अब इसलिए भाई अब ये है दिया जाए, इसलिए इनके भाई वो जो जीतेंगे कि कौन सपई है तो कहाँ के कहाँ के आगे यहाँ खड़ा है। हम लोग तो हैं कौनो बात कम से कम पहुँच तो जाब, दस्तखत कहूँ कराई ले, कुछ कराई ले, उनसे कहाँ मिले जाब।
चलो, आपका मतलब है कि यहाँ पर प्रशासनिक काम सुधरा है।
हाँ।
ये बताइए, आप किसान हैं, वैसे आवारा पशु वगैरह की आपको भी दिक्कत रही है?
कौन कमाएँगे तो खाएँगे, नहीं कमाए तो क्या खाएँगे।
नहीं, आवारा पशु से मेरा मतलब गैया सांड जो अब छूटी हुई हैं।
गैया सांड छूट रहे, परेशानी तो है ही है।
है।
गाय से लील गाहे से सबसे तो परेशानी है।
हम्म हम्म।
लेकिन अब भाई अब का कर हम ही पे छोड़त है, दूसरे को तो छोड़ ही नहीं आवत छोड़त तो हमें
हाँ, लेकिन पहले तो एक इंतज़ाम था ना, अब तो गौशाला का भी इंतज़ाम तो नहीं बन रहा ना, नया कानून बदल दिया लेकिन उसका कोई इंतज़ाम तो किया नहीं सरकार ने।
हाँ वही हाँ। हाँ किया था, लेकिन ये कि कहूँ कहूँ है गौशाला, लेकिन क्यों लई थोड़ो या यहीं छोड़ देता है, क्यों गौशाला में लई नहीं जात बाटे।
हम्म।
सरल पाए हैं लई गए नहीं पगहा पकड़ के छोड़ देन गाँव में। <laughs> तो जाई कहाँ गाँव में तो छोड़ देते हम तो नहीं बात इंतज़ाम हुआ कि लई नहीं पहुँचता ही नहीं न लई के।
हाँ, वही हम कह रहे हैं ना, तो इंतज़ाम तो हम्म हम्म।
सोच के भाड़ा लगाए सरल बात है।
अच्छा, तो ये बताओ प्रवीण जी, अगर नहीं होते कैंडिडेट यहाँ, कोई और समाज से होते, फिर वोट कहाँ जाता आपका?
हाँ। भाई हम तो नहीं के देत, चाहे जो से आवत हाँ हाँ।
अच्छा, आप भाजपा के साथ हैं, आप मोदी जी के साथ, आपको पसंद है, ठीक है, ठीक है। चलिए आइए उधर भी बात करते हैं कुछ लोग। ये नौजवान थे कुछ, कहाँ चले गए कुछ चश्मे वाले? आइए, क्या नाम हुआ? चलिए कुछ नौजवानों से बात करते हैं। क्या नाम हुआ?
मेरा नाम अखिलेश सिंह है।
अखिलेश, क्या करते हो?
बस बेरोज़गार हैं सर, अपना मजदूरी वगैरह करते हैं।
कितना पढ़ लिए हो?
हाँ, हम तो बीए किए हुए हैं सर, दो दो हज़ार चार में।
बीए कर लिए हो। अच्छा, कोई यहाँ पर वैकेंसी वगैरह नहीं खुली?
हाँ सर। कुछ नहीं सर, जो भी होता है फिर वो हम उस लायक हैं भी नहीं ना सर।
क्यों?
उम्र ज़्यादा हो गई है, चालीस साल हो गए हैं।
अरे भाई साहब, अंकल जी कह रहे हैं कि आप लोग जो लोग पढ़ नहीं रहे हैं, मेहनत नहीं कर रहे, उन्हीं को नौकरी नहीं मिल रही, ऐसा है क्या?
तो ऐसा नहीं है सर, अगर आप मेहनत करोगे तो मिलेगा, नहीं मेहनत करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा।
हम्म हम्म। तो आप मेहनत कर रहे हैं क्या?
अब हमारे समय में किए थे सर, कोई भी वही नहीं है।
हाँ।
एक जगह एक जगह निकले भी तो पाँच हज़ार छः लाख, पाँच लाख छः लाख रुपए दो, उतना आम आदमी के पास कहाँ है।
नहीं। हम्म।
कौन देगा?
मोदी जी तो कह रहे हैं हम सारा भ्रष्टाचार ख़त्म कर दिए हैं।
सर देखिए, ये कहने वाली बात है।
हम्म।
हर आदमी चाहे जो भी होगा, सत्ता पे जो जाएगा वो अपनी ही बड़कई बोलेगा, चाहे जो भी।
हम्म। हम्म।
जैसे गांव में प्रधान थे, पाँच सौ बत्तीस ठी लैट्रिन आई थी, कह रहे हैं सबको दे दिया गया, हमारे घर में किसी को नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
हम लोग तीन भाई हैं, किसी को नहीं मिला।
किसी को नहीं आया।
कागज़ में तो मेरे पिताजी के नाम से रोड निकला हुआ है, दो सौ फीट, दो सौ मीटर।
हम्म। हम्म।
दिखा दे कोई कि मैंने रोड निकाला है। ये सिर्फ सर दिक्कतें तो हर हर सरकार में होती है, ऐसा नहीं है सर, सबको कुछ मिलता है, कुछ नहीं मिलता है।
अब बहुत दिक्कतें हो रही हैं। हम्म। हम्म। कुछ नहीं मिलता। तो तुम्हारा अनुभव कैसा रहा इन दस सालों में?
सर मेरा अनुभव तो बस यही रहा है कि जो सामने जहाँ तक हम पहुँच सकते हैं बस उन्हीं को लाइक करेंगे।
हम्म। किसको इस बार सोच रहे हो फिर चुनाव में?
जैसे हमारा तो सर व्यक्तिगत चेहरा है प्रवीण पटेल जी का, वो सपा से थे, सपा में वोट किए, बस बसपा में आए, बट बसपा में किए, अब वो बीजेपी में गए हैं, बीजेपी में कर रहे हैं।
हम्म। तो आप उम्मीदवार देख रहे हैं ना कि पार्टी?
हाँ बस ना कि पार्टी वोर्टी हम लोग नहीं देख रहे हैं सर, क्योंकि पार्टी तक हम पहुंच ही नहीं पाएंगे।
हम्म।
केशव प्रसाद maurya जी पिछले साल हमारे यहाँ सांसद थे, उनके गेट पे कुछ काम था, हमारे मित्र वगैरह गए थे, गेट के अंदर नहीं हिलने दिए।
हम्म। हम्म।
तो भाई हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जहाँ तक पहुँचेंगे वहीं करेंगे ना सर।
हम्म। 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 तो यहाँ मतलब एक किस्म से मिला जुला है मतलब।
यहाँ सर मिला जुला रुझान है। हाँ सर, अभी यहाँ पे कोई क्लियर नहीं है कौन किसको बोल देगा। जैसे अभी हमारे यहाँ कई लोग बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, सामने उनका घर है उधर वो है, अब उनके पास जाओगे तो बीजेपी का ही बोलेंगे।
हम्म। हम्म।
अब ये पीछे मुसलमान बस्ती है, वहाँ अगर जाओगे तो वहाँ के लोग सपा को बोलेंगे।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ भी कोई क्लियर नहीं है।
हम्म।
जैसे अगली बार पिछली साल हुआ था पंचवर्षीय में, तो वहाँ सब खुला हुआ था कि इनको बीजेपी को सपोर्ट करने वाले ज़्यादा और ज़्यादा पड़ेगा।
हम्म।
इस साल ऐसा कोई नहीं है सर।
ऐसा क्यों तुम्हारे हिसाब से पट, पटेल समाज में भी ये टूट है या बाकी समाज में अब ज़्यादा?
नहीं सर, हर समाज में कोई खुल नहीं रहा है, हम लोग खुद सर प्रचार में गए हैं।
कोई खुल नहीं रहा। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि पटेल समाज के ही इस बार एक कैंडिडेट भी हैं कुर्मी समाज से, प्रवीण पटेल, जिसको आप कह रहे हैं आप कैंडिडेट ही देखकर वोट कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी क्यों ऐसा है कि लोग टूट रहे हैं, मतलब पूरी तरह एक तरफा नहीं जा रहा?
सर क्या है ना कि जैसे तमाम चीज़ें दिक्कतें हैं, किसान अगर अपनी फसल की रखवाली खुद नहीं करेगा, अभी देखिए आप जाओगे बाहर निकलोगे सब झटका लगवाए हुए हैं, अगर वो नहीं लगवाएंगे तो उनकी फसल नहीं बचेगी।
हम्म। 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 हम्म।
पिछले साल मेरे खेत के बगल में चार बिस्सा ज़मीन है, हम वहाँ घर के बगल में ही है, रात पूरी रात रखो, दस मिनट के लिए बाहर निकल जाओ, मतलब भाई रात में आदमी को कुछ ना कुछ आवश्यकता पड़ेगी, चला गया पाँच मिनट में सारा खेत खाली।
हम्म। हम्म, मतलब नुकसान बहुत हो रहा है।
नुकसान बहुत हो रहा था।
और वो 500,
अगर सुरक्षा नहीं सुरक्षा नहीं करोगे सर तो कुछ नहीं मिलेगा।
तो ये जो चार महीने में क्वार्टरली जो दो हज़ार रुपये मिलता है तो किसान सम्मान योजना, उसका मतलब महीने का पाँच सौ रुपये बैठ जाता है, तो उससे भरपाई हो पा रही है जितना नुकसान हो रहा है?
नहीं सर, पहली बात तो हम लोगों को मिलता नहीं है। हमारे पिताजी सर पेंशनधारी हैं, मतलब नियमित कर्मचारी थे, जबकि वो उस लेवे में आ, आते ही नहीं है, पाँच लाख के वाले में आते ही नहीं, उनका साल में दो लाख ढाई लाख पूरा बनता है, लेकिन फिर भी उनको नहीं मिलता और ना वो लेते हैं।
मिलता ही नहीं है। हम्म। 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 फिर भी नहीं मिल रहा है। हम्म।
जैसे होता है कि आपके लोगों के मन में ये चीज़ें डाल दी गई हैं कि अगर आप पेंशनधारी हो तो कभी भी रिकवरी हो सकता है।
तो एक चीज़ बताओ, आपके गांव में कितने वोट हैं टोटल?
सर हमारे यहाँ तो अभी काउंटिंग बता नहीं सकता क्लियर तौर पर, फिर भी तीन चार हज़ार के आसपास में वोटर हैं।
हम्म। पिछली बार मतलब लगभग ज़्यादातर वोट किधर गया होगा उन्नीस में?
बीजेपी को बीजेपी को गया था सर।
बीजेपी में। इस बार क्या देख रहे हैं?
इस बार सर कुछ खुला नहीं है अभी।
खुला नहीं है मामला, मतलब जो एक लहर थी उन्नीस में वो नहीं नज़र आई।
नहीं सर, कोई क्लियर नहीं है। वो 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 नहीं है सर।
हम्म, आइए किसी और से भी बात करते हैं। आओ बाबूजी इधर आ जाइए।
हम्म। जी, क्या नाम हो अपना?
हमारा नाम कमलेश कुमार सिंह।
कमलेश जी क्या करते हैं?
हम भी खेती करते हैं।
आप इस तरफ आ जाओ, वो आवाज़ बहुत आ रही है, इधर ही आ जाइए, आइए जी। तो चुनाव में कमलेश जी क्या लग रहा है आपको?
और लग क्या रहा है अब चुनाव में हम लोग भाई अपने पड़ोसन के देव दूसरे तो देव ने कि पड़ोसन के देव दूसरे देव ने।
हम्म? पड़ोसी को ही देंगे।
हाँ।
अच्छा, तो अपने पटेल समाज के ही प्रवीण पटेल जी को दीजिएगा।
चाहे जो आता उसी को देंगे, भाजपा को देंगे, दूसरे को नहीं, क्योंकि फ़ायदा हुआ है ना हमको थोड़ा बहुत।
हम्म? हम्म।
प्रवीण पटेल जी अगर विधायकी में सांसद भी आया तो धर्मराज सिंह तो सब उन्हीं को वोट जाता।
हम्म, मतलब प्रवीण पटेल जी का वोट है, ना कि मोदी जी का उस तरीके।
मोदी जी को वोट। कोई खुल के कह नहीं सकता कि हम मतलब किसको वोट करेंगे, मेन चीज़ ये है।
हम्म हम्म हम्म।
अभी खोल देंगे मीडिया में आ जाएगा, कोई देखेगा तो कहेगा ये तो ऐसा है, तो हाँ सब अंदर अंदर डरे हुए हैं सर, कोई खुल के बोल नहीं सकता।
तो सब मनाने आ जाएंगे। डर किस बात का है?
अब वही है सर, जैसे तमाम न्यूज़ पेपर में सोशल मीडिया में देख रहे हैं ना कि उनके यहाँ ईडी भेज दिया, उनके यहाँ वो दिया, जहाँ बाहुल लोग हैं वहाँ मार भी दे रहे हैं लोगों को, तो ये सब चीज़ें हैं ना उसके अंदर सब दबा हुआ है, इसलिए अभी कोई खुल के बता नहीं सकता कि हम मतलब इन किसकी लहर ज़्यादा है। हम्म, पटेल वगैरह वर्ग के लोग जो भी हैं वो सब पटेल को ही लाइक करेंगे। हाँ, तेंदुई ग्राम सभा है सर ये।
तेंदुई गांव है ना? हम अभी तेंदुई ग्राम सभा में थे और पटेल समाज और बाकियों से भी बात करी। रुझान पटेल समाज में ज़्यादा अपने कैंडिडेट की तरफ लग रहा है, प्रवीण पटेल जी जो भाजपा से यहाँ खड़े हैं। थोड़ा सा इस बार लेकिन ये भी नज़र आ रहा है कि आम, पार्टी से ज़्यादा 19 की जगह पार्टी से ज़्यादा हर जगह जो हमने देखा कैंडिडेट पर इस बार लोगों की ज़्यादा नज़र है। ये ज़रूर है कि जैसे कह रहे थे कि 19 की जो एक लहर थी, एक तूफ़ान था, आंधी थी, उस तरह का नहीं है इस बार। और ये बात भी है जो इन्होंने बोली और कई और लोगों ने बोली कि एक डर, इस बार एक डर है खुल के बोलने में, जो हमने कई सीटों पर देखा कि भाई ईडी सीबीआई लोगों के घर में भेज दी जाती है अगर आप इस सरकार का विरोध करें। ये डर हमें लगता है लोकतंत्र के लिए एक बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। ये इस तरीके से डर लोकतंत्र में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि लोग बेखौफ होकर, निडर होकर अपना वोट, अपना मत रख सके। वो डर अगर लोगों में बैठ रहा है तो कहीं ना कहीं सरकार कोई भी हो, पार्टी कोई भी हो, लेकिन इन चीज़ों पर सवाल उठाना बहुत ज़रूरी है। CCA के चुनावी सफ़र के साथ जुड़े रहे। अब हम यहाँ से जा रहे हैं आज़मगढ़। कल से वहाँ तक की खबरें आप तक आती रहेंगी। धन्यवाद।